Hello students, welcome back GAJANAND ACADEMY YouTube channel. और आज हम बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं, आपका चैप्टर नंबर 6 Lines and Angles. और ये चैप्टर इंपॉर्टेंट क्यों है पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ। इससे रिलेटेड आपके और भी बहुत सारे चैप्टर्स हैं जो आप पढ़ोगे। यहाँ पे क्वाड्रिलेटरल्स है, पैरेललोग्राम है, मतलब जो नाइन्थ क्लास में कम से कम 3 से 4 चैप्टर्स है जो इससे रिलेटेड है। और प्लस अगर आपने यहाँ इस क्लास के अंदर इस चैप्टर को बहुत अच्छे से नहीं सीखा और इसके आगे वाले और जो ज्योमेट्रीज के चैप्टर्स उनको अच्छे से नहीं सीखा तो आपको दिक्कत होने वाली है आपके क्लास 10th के चैप्टर्स में। तो ये मान के चलिए। और जो आगे जाके फ्यूचर में साइंस मैथ्स जैसी स्ट्रीम चूज करने वाला है उसके लिए और दिक्कत होने वाली है। मतलब कि आपका बेसिक है एक तरीके से, यहाँ से कुछ बेसिक आपका क्लास 8 में भी आता है, बट आपने अगर 8th क्लास में कुछ भी स्किप कर दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको बिल्कुल क्लास 8 से लेकर ही चलूंगा, मतलब जो इंपॉर्टेंट चीज है जो क्लास 8 से रिलेट करती है, जो आपके क्लास 9 में है डायरेक्टली उनसे क्वेश्चन, तो मैं वो सब कुछ आपको डिस्कस कराऊंगा। यहाँ पे एक एक पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं अपन इस इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से देखना। स्टार्ट करते हैं Lines and Angles. हाँ, और अगर वीडियो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले उसको सब्सक्राइब कर लो, फिर आपको कोई दिक्कत नहीं, फिर आप कंटिन्यू चलते रहो। और I hope, मैं ऐसा मानता हूं कि डेफिनेटली आपको ये लेक्चर बहुत ही ज्यादा जो है इंफॉर्मेटिव लगने वाला है। कैसे, देखो चैप्टर नंबर 6 है Lines and Angles. देखो दो चीजें हैं चैप्टर में, बिल्कुल बेसिक से बताना। तो लाइंस होता है, आपने पढ़ा होगा लाइंस के बारे में, ठीक है। एक Angles होते हैं, इसके बारे में आपने पढ़ा होगा, ठीक है। अब कुछ बिल्कुल छोटी छोटी बेसिक सी बातें जो आपको पता होनी चाहिए। पहली बात तो लाइन क्या होता है, लाइन वो एंडलेस एक स्ट्रेंथ है आपके पास, इनफाइनाइट। जैसे कहने का मतलब यहाँ पर आप देखो ये एक लाइन है, क्या एक लाइन है कि ये? हाँ सर है। क्यों? क्योंकि ये एंडलेस है, मैं इसको बढ़ा सकता हूँ, लेफ्ट और राइट दोनों साइड से मैं इसको इंक्रीज कर सकता हूँ, समझ रहे हो ना। तो वो एक लाइन होता है। अब एक साथ समझना, a part of a line, ये जो लाइन है इसका एक पार्ट मैंने तोड़ लिया यहाँ से, उसे क्या करूंगा, एंड पॉइंट है जिसके एंड पॉइंट मतलब ये नहीं बढ़ सकता आगे पीछे से, उसे लाइन सेगमेंट कहेंगे। बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन है, आप क्लास में जाके आप पूछ के देखना अपने क्लास के अंदर, आप ये लेक्चर देख के उसके बाद आपकी क्लास के ना बच्चों से एक बार डिस्कस करके देखना। मैं बता रहा हूँ आपको 90% स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होगा कि सर लाइन क्या होता है और लाइन सेगमेंट क्या होता है। लाइन एक एंडलेस है, मतलब कि जो इंक्रीज हो सकती है लेफ्ट और राइट दोनों साइड से, लेकिन line segment is a part of line. समझ रहे हो क्या कहना चाह रहा हूँ? लाइन सेगमेंट एक लाइन का पार्ट है जिसके 2 एंड पॉइंट्स होते हैं, ठीक है, जो बढ़ नहीं सकता। अब इसको डिनोट कैसे करते हैं ये भी समझो, आपके बहुत बारीक बारीक क्वेश्चन बन सकते हैं यहाँ से, और आपको बेसिक से बहुत स्ट्रांग होने चाहिए आप लोगों के। यहाँ मैं इसको डिनोट कर रहा हूँ ऐसे, देखो यहाँ एरो लगा हुआ है क्या? हाँ सर लगा हुआ है, लेकिन यहाँ देखो इस एबी पे एरो लगा हुआ नहीं है, इसका मतलब ये एंड पॉइंट है, इसके आगे बढ़ नहीं सकता ये। अब रे क्या होता है भाई? रे जो एक साइड से एंड होता है, ओनली वन साइड पे एंड पॉइंट है, सेकंड साइड पे नहीं है। सेकंड साइड से मतलब कि इंक्रीज हो सकता है ये। तो देखो इसके लिए मैंने एरो ऐसे लगाया है। अब मुझे बताओ लाइन में, लाइन सेगमेंट में और रे में किसको दिक्कत है? कमेंट सेक्शन में बताना, मेरे हिसाब से क्लियर कर दिया मैंने बहुत अच्छे से। ठीक है सर, ओके, आगे बढ़ूं, okay. If 3 और more points lie on the same line, मैंने क्या बोला, या तो 3 या 3 से ज्यादा पॉइंट अगर एक ही लाइन पर लाई करते हैं तो उसे क्या कहते हैं, कोलिनियर।
बहुत इंपॉर्टेंट है ये वर्ड, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, क्लास टेंथ में भी आएगा इस वर्ड से related questions. Otherwise they are not, अगर वो पॉइंट्स ऐसे अलग अलग हैं आपके पास तो मैं क्या कह सकता हूं उनको, नॉन कॉलिनियर। ठीक है सर, ये एक बेसिक सा फंडा था जो समझा दिया मैंने। आगे बढ़ रहे हैं, आगे सुनो, recall that angle is formed. अब ये तो लाइन की बात हो गई, ये सारा टॉपिक मैंने आपको लाइंस के बारे में डिस्कस किया है। अब मैं एंगल की शुरुआत कर रहा हूं यहां से, ठीक है, किसकी शुरुआत कर रहा हूं, Angles की। अब आपने आपका चैप्टर नंबर फाइव है पॉस्टुलेट्स वाला, वो अगर आपने मेरे लेक्चर देखे हैं तो वहां मैंने बताया है जो टू रेज हैं आपके पास originated from a same point, अगर एक एंड पॉइंट से टू रेज निकलती है तो उनके बीच वाला जो पार्ट है उसे कहते हैं हम angle. The rays making an angle are called arms, इसे हम आर्म्स कहेंगे, ठीक है। And the end point is called vertex. क्या कहना चाह रहा हूं मैं आपसे, ये देखो ये एक पॉइंट है, इसे तो मैं कहूंगा वर्टेक्स, ठीक है सर। एक एक पॉइंट समझना, आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछ ले कहीं पर भी क्लास में मैडम, आपको आना चाहिए। इसे मैं कहूंगा मेरे आर्म्स, इन दोनों को समझ गए, और ये बीच में बनेगा आपका एंगल जो कि कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब Angles बहुत सारे टाइप्स के हो सकते हैं, समझना इस चीज को, है ना। एक मिनट, ओके। अब देखो Angles कितने तरीके के हो सकते हैं। एक तो हो सकता है आपका कुछ भी नहीं, मतलब कि जीरो डिग्री, इसको कहते हैं हम जीरो एंगल, कोई एंगल नहीं, कुछ लाइन नहीं बढ़ाई मैंने। सेकंड सुनो, एक है आपके पास एक्यूट एंगल। सर ये क्या होता है एक्यूट एंगल, आप ही बताते हैं बेटा। जब कोई एंगल आपके पास जीरो डिग्री से 90 डिग्री के बीच में लाई करता है, क्या कहा मैंने, इसका डायग्राम भी बनाऊंगा साथ के साथ समझाऊंगा आपको एक एक पॉइंट। मुझे बताओ आप समझ में आया क्या? मैं नाम दे रहा हूं इसको ए बी। यहां आप देखो जो ये एक्स डिग्री है, ये ए और बी का ये जो एंगल बन रहा है यहाँ पे एक्स डिग्री, आप देखोगे ये नीचे तो जीरो डिग्री है और ये जीरो डिग्री है और ये यहाँ पे 90 होता है, पता है आपको 90 डिग्री परपेंडिकुलर होता है ना, परपेंडिकुलर के पीछे एंगल, मतलब परपेंडिकुलर से नीचे एंगल, 90 नहीं है, 90 से कम है। तो जो जीरो और 90 के बीच में लाई करता है उसे कहते हैं एक्यूट एंगल। ये आपने क्लास एट में पढ़े होंगे, I hope. नहीं पढ़े आपने तो भी कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको सारे क्लियर कर रहा हूँ यहाँ पे। थर्ड पॉइंट सुनो, मैं क्या कह रहा हूँ, ऑब्ट्यूज एंगल। ये सारा बेसिक आप एक बार नोट कर लेना, ये इंट्रोडक्शन पार्ट जिसको समझ में आ गया चैप्टर समझ में आ जाएगा, मान के चलो। जब मैं कहूं आपसे यही एंगल अगर 90 डिग्री से बड़ा हो, ठीक है, और 180 से लेस देन हो, कैसे होगा सर? ऐसे बनेगा इसका कुछ डायग्राम। हाँ बेटा बनेगा तो ऐसे कुछ, ये 90 होता है, 90 से बाहर चला गया अभी ये, मतलब कि ये 90, एक सेकेंड।
90 से 180 के बीच में लाई करेगा कहीं पर भी। मैं एग्जांपल भी ले लेता हूँ आपके लिए यहाँ पे, देखो यहाँ मैं एग्जांपल ले लेता हूँ जैसे कि 45 डिग्री, और यहाँ मैं एक एग्जांपल लेके बताऊंगा आपको 140 डिग्री, ठीक है सर, ओके। अब एक और पार्ट समझो, इंपॉर्टेंट फोर्थ वाला पार्ट। अगर मैं कहूँ वो सीधे राइट एंगल है तो यानी कि इस बार x कितना है, 90 डिग्री है। कैसे है अभी बताता हूँ, ये लो, अब बताओ। हाँ सर अब तो ठीक है बात। यहाँ पे x कितना हो गया आपका 90 डिग्री हो गया, तो वो राइट एंगल। अब देखो चार चीज समझा दी मैंने आपको, जीरो एंगल समझा दिया, एक्यूट एंगल समझा दिया, ऑब्ट्यूट एंगल समझा दिया और राइट एंगल समझा दिया। आगे बढ़ूं, ठीक है, आगे सुनो, फोर पार्ट समझाया मैंने, फिफ्थ पार्ट सुनो। अब मैं बता रहा हूं आपको स्ट्रेट एंगल। सर ये स्ट्रेट एंगल क्या होता है भाई, जो सीधी लाइन पर बनेगा यहां से लेके यहां तक, और जो क्या होगा आपका 180 डिग्री होगा। कितना होगा ये 180 डिग्री होगा स्ट्रेट एंगल, ठीक है सर। आगे सुनो, अगर मैं कहूं आपसे यही एंगल जो है ऐसे बन रहा है, देखो अब ये ऐसे घूम के ऐसे इसका वैल्यू है सर, इसका मतलब क्या हुआ, ये एंगल ऐसे चला, ऐसे चलते चलते यहां तक पहुंचा होगा तो 180 कवर किया होगा इसने। अब 180 कवर करने के बाद और आगे बढ़ गया ये एंगल, यानी कि मैं क्या कह रहा हूं ये 180 से भी बड़ा है। क्या कह रहा हूं मैं, 180 से बड़ा होगा ये एंगल और 360 से छोटा होगा, तो इस एंगल को क्या कहेंगे हम, रिफ्लेक्स एंगल कहेंगे। यहां तक क्लियर हो गया? हाँ सर हो गया, बिल्कुल इजी पॉइंट्स है सारे, ध्यान से सुनना, कुछ भी वीडियो स्किप मत करना, आपको दिक्कत होने वाली है फिर। सेवेंथ पॉइंट समझो, मैं कह रहा हूं आपसे यहां से घूम के यहीं आ गया ये वापस। सर ये क्या बात हुई भाई, ये हो गई तीन सौ थ्री सिक्सटी डिग्री की बात हो गई, यानी कि इसको क्या कहेंगे सर, इसको बेटा कहेंगे कंप्लीट एंगल। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया, मेरे हिसाब से तो सारे पॉइंट कवर कर लिए मैंने, क्लियर है। ये होता है आपका एंगल्स वाला पार्ट कंप्लीटेड। अब कुछ पॉइंट्स जो आपको पता होने चाहिए जो चैप्टर में रिलेट करेंगे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए, वो देखना कैसे। फर्दर टू एंगल्स सम, अगर दो एंगल का सम 90 डिग्री है तो उन्हें क्या कहेंगे, कप्लीमेंट्री एंगल कहेंगे। कॉम्प्लीमेंट्री है, मेरे मुंह से कप्लीमेंट्री कप्लीमेंट्री ज्यादा निकलता है, ठीक है, तो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल सही है। जैसे कि मैंने कहा x plus y equals to ninety degree है, इसका मतलब ये क्या है आपके कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स है। और वहीं अगर टू एंगल्स का सम 180 डिग्री है तो वो क्या है, सप्लीमेंट्री एंगल है। जैसे कि मैं एग्जांपल ले लेता हूँ 110 प्लस 70 डिग्री, दोनों को जोड़ के 180 बन रहा है क्या? हाँ सर, बिल्कुल सिंपल सी बात है, कुछ ऐसा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो आपको समझ में ना आए, मेरे हिसाब से क्लियर हो गया वो। आगे बढ़ूं, ठीक है। और सुनो कौन कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जो आपके यहाँ यूज होंगे, मैं सारे वर्ड्स को डिफाइन करता चल रहा हूँ, ठीक है। फिर चैप्टर पढ़ेंगे तो आपको बीच में दिक्कत नहीं आएगी, तो इसलिए कह रहा हूं अगर चैप्टर में आगे जाके आप बढ़ो, पहले इस लेक्चर को आप अच्छे समझ लो, उसके बाद आप कोई भी इसका आगे एग्जाम्पल बेसिक पार्ट जो भी थ्योरम समझोगे ना तो आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। आगे देखो, हो, आगे देखो, अब अगर मैं क्या कह रहा हूँ, टू एंगल्स आर एडजेसेंट। अब ये एडजेसेंट वर्ड क्या है सर? ये बड़ी बीमारी आ गई सर, ये नई बीमारी क्या आई सर, हमारे से पल्ले नहीं पड़ रही बेटा, इसलिए पल्ले नहीं पड़ रही है, आप ध्यान नहीं दे रहे हो, इधर ध्यान दो, मेरी बात सुनो। एडजेसेंट एंगल नई, नया वर्ड है आपके साथ, ठीक है, नाइन्थ एट्थ क्लास में नहीं था ऐसा कुछ, ठीक है। अब देखो, नहीं एट्थ क्लास में था ऐसा, एट्थ क्लास में था ऐसा, सेवेंथ क्लास में भी है, एट्थ क्लास में भी है, दोनों क्लासेस में एडजेसेंट को लेके बात की है, लेकिन हाँ बहुत कम बताया गया है वहां पे। अब सुनो, एडजेसेंट एक वर्ड जिसका दो एंगल, जिसका कॉमन वर्टेक्स है और यहां से कॉमन आर्म निकल रही है, एक आर्म यहां निकल रही है, एक आर्म यहां निकल रही है। भाई इस वाले एंगल के लिए ये आर्म और इस वाले एंगल के लिए ये आर्म, ये आर्म तो कॉमन होगी ना दोनों के लिए। आया कुछ समझ में? हाँ सर आया। तो देखो अगर डेफिनेशन की बात करूं तो two angles are adjacent if they have a common vertex, उनके पास एक कॉमन वर्टेक्स हो, इसी को कहते हो आप वर्टेक्स? हाँ सर इसी को कहते हैं। अ कॉमन आर्म, एक कॉमन आर्म है, and their non common arms are on different side. ये दोनों कौन है भैया? नॉन कॉमन आर्म, ये भी क्या है आपका? नॉन कॉमन आर्म, ठीक है सर, ये डिफरेंट साइड पर है। तो इस कंडीशन में हम इनको क्या कहेंगे? एडजेसेंट एंगल कहेंगे इन दोनों को। और एक बात भाई, ए बी डी ये एंगल, डी बी सी ये एंगल, ये दोनों कौन है भैया? एडजेसेंट है, ठीक है सर। एक और इंपॉर्टेंट बात जो आपको पता होनी चाहिए, जो कंप्लीटली एबीसी एंगल है, क्या कह रहा हूं, कंप्लीटली जो एबीसी एंगल है वो इन दोनों का सम है क्या? हाँ सर है। एबीसी एंगल क्या होगा? एबीटी प्लस डीबीसी होगा, ये पता होना चाहिए। अगर आपसे पूछ लिया जाए, मान लो ये दे दिया आपको यहाँ पर, मान लो 110, मान लो ऐसा ये दे दिया 50, तो सर ये पूछ रहा है, आप क्या करूं सर, 100 में 10 में से 50 लेस करो ना भाई, क्या करना है, वो 60 हो गया, बात खत्म। हाँ सर, तो ये आपको कुछ चीजें पता होनी चाहिए जो क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी होगी। आगे सुनो कहानी, बेसिक इंट्रोडक्शन चल रहा है, बिल्कुल सारे पॉइंट्स लाइन से चलने दो, कॉपी में नोट डाउन कर लो सब पॉइंट्स को लाइन से। इंट्रोडक्शन कंप्लीट हो गया ना, उसके बाद चैप्टर मान लो पानी हो जाएगा आपके सामने, एकदम पानी पानी, ठीक है। अब आगे सुनो, if the non common arms B A और बी सी, ठीक है sir, form a line then, और अब ये जो नॉन कॉमन आर्म थी पहले ऐसे थी, पहले ऐसे थी ना, अब मैं कह रहा हूं ये दोनों चौड़ी होके एकदम सीधी लाइन बन गई है भाई, पहले तो ये ऐसे थी, अब मैं कह रहा हूं ये दोनों चौड़ी होके ऐसे सीधी लाइन बन गई है, अब ये क्या बन गई है, ऐसे सीधी लाइन बन गई है, ठीक है सर। अब इस केस में जो आपका एक बीडी जो इनको बाइसेक्ट कर रहा है इस, इस पूरे एंगल को, उस कंडीशन में इन के लिए मैं क्या कहूंगा, ए बी डी ये एंगल और डी बी सी ये angle are linear pair of angle, जिसको हम क्या कहेंगे, लीनियर एक्सम।
क्या कहेंगे? लीनियर एग्जाम। अब यहाँ से एक थ्योरम निकल कर आएगी आपके पास, मैं पहले समझा देता हूँ आपको, एक एग्जाम निकल कर आएगा कि अगर आपके पास कोई लाइन स्ट्रेट लाइन है, क्या है कंडीशन सुन लेना पहले भाई, ऐसे भागना मत आगे। अगर कोई स्ट्रेट लाइन है, एक लाइन उसको ब्रेक करती है, तो यहाँ जो दोनों एंगल बनेंगे आपके पास, एंगल वन मान रहा हूं इसको मैं और एंगल टू मान रहा हूं, तो ये दोनों जो एंगल होंगे, पहले बात तो इन दोनों एंगलों को क्या कहेंगे हम, लीनियर पेयर ऑफ Angles कहेंगे। सेकंड थिंग, इन दोनों Angles का सम कितना होगा, 180 डिग्री डिग्री होगा। ये मैं आगे और समझाऊंगा आपको डिटेल में अच्छे से। आ गया समझ में? आ गया। ये कब होगा, जब दोनों angle linear pair of angle कब होंगे, जब ये स्ट्रेट लाइन होगी तब होंगे। ध्यान से सुनना, ध्यान से समझना, स्किप मत करना। आ गया समझ में? आगे बढ़ूं? ठीक है, आगे सुनो। अब वर्टिकली ऑपोजिट की कहानी सुन लो। Vertically opposite angles formed when two lines, अगर दो लाइन इंटरसेक्ट करती हैं एक दूसरे को एट पॉइंट ओ, कोई भी पॉइंट हो सकता है, there are two pairs और वर्टिकली ऑपोजिट एंगल, जिसको वी ओ ए भी बोलते हैं स्कूल्स के अंदर टीचर, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। तो दो पेयर बनेंगे, एक पेयर तो ये जिसको मैं एंगल वन और एंगल टू नाम दे रहा हूं, एक पेयर ये जिसको मैं एंगल थ्री एंगल फोर नाम दे रहा हूं। इनको क्या कहेंगे, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल। अब इसमें भी एक आपके एग्जाम निकल कर आएगी, थ्योरम निकल कर आएगी, मैं आपको पहले बता देता हूं। अगर आपके पास ऐसी कंडीशन के अंदर लाइंस जो हैं इंटरसेक्ट करती हैं, क्या करती हैं, तो आप क्या कहोगे, angle one equals to angle two कहोगे नहीं कहोगे? हाँ सर कहोगे। ये थ्योरम मैं प्रूफ करके बताऊंगा मैं आपको आपको बाद में, ठीक है। अभी आप एक बार समझ लो। Angle three equals to angle four होगा क्या? हाँ सर होगा। बताओ समझ में आ गया क्या? हाँ सर आ गया। एकदम अच्छे समझ लेना। दो चीजें बताई है मैंने, एक तो बताया मैंने आपको लीनियर पेयर ऑफ Angles बताया मैंने, जिसके अंदर बताया दोनों Angles का सम 180 होता है। एक मैंने आपको वर्टिकली ऑपोजिट एंगल बनाया जिसके अंदर दोनों एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। देखो यहाँ पे दो बार लाइन करी, यहाँ दो बार लाइन करी, इसका मतलब क्या है, ये एंगल इसके इक्वल, यहाँ एक बार लाइन, यहाँ एक बार लाइन, इसका मतलब क्या हुआ, ये एंगल इसके इक्वल। ये यहाँ पे तरीका है लिखने का, यहाँ पे इस तरीके से Angles को, लाइंस को आपको रिप्रेजेंट करने के तरीके हैं जो आपको सीखने पड़ेंगे, ठीक है, उसके बिना मार्क्स नहीं मिलने वाले। आगे सुनो, इंटरसेक्टिंग लाइन क्या होता है भाई, जो कट करती है पता है आपको। नॉन इंटरसेक्टिंग लाइन क्या होती है भाई, जो पैरेलल होती है, बात खत्म, ठीक है, सिंपल सी बात है। आगे बढ़ो, एग्जाम 6.1 6.2 दोनों बता चुका हूं मैं आपको। वैसे 6.1 क्या कहती है, if a ray stands on a line, अगर एक रे स्टैंड करती है एक लाइन पर, then the sum of two adjacent angle, ये एंगल ये एंगल दोनों कौन है भाई, एडजेसेंट है ना, दोनों आजू बाजू वाले हैं, आजू बाजू वाले कौन हुए, एडजेसेंट एंगल हुए नहीं हुए। और ये जो आजू बाजू वाले एंगल हैं, इन दोनों का सम कितना होगा, इन दोनों का सर सम होगा 180 डिग्री। बताओ क्या समझ में नहीं आया? आ गया सर। आगे सुनो, when the sum of two adjacent angle is 180 degree, जब भी दो एडजेसेंट एंगल का सम 180 डिग्री होगा तो उन्हें हम क्या कहेंगे, लीनियर पेयर ऑफ एंगल कहेंगे। अभी समझाया था आपको मैंने, लीनियर पेयर ऑफ एंगल कहेंगे, लीनियर पेयर ऑफ एंगल कहेंगे। आ गया समझ में? हाँ सर आ गया समझ में। आगे बढ़ूं? ठीक है सर आगे बढ़ूं।
इसी का इन्वर्स करके बोल रहा हूं मैं आपको exam. If the sum of two adjacent angle is 180 degree then the non common arm on the angles form a line. समझ लेना ये बात कि अगर एडजेसेंट एंगल का सम 180 डिग्री है तो मान लेना कि ये जो आपके पास नॉन कॉमन आर्म्स होती हैं, नॉन कॉमन आर्म्स होती है of the angle form a line, एक लाइन फॉर्म करती है ये ऐसे। अरे भाई कैसे कह रहा हूं, ये है आपकी नॉन कॉमन आर्म जो सबसे पहले बताई थी मैंने आपको, ये एक लाइन थी, ये दोनों आपके एडजस्ट एंगल थे, लेकिन ये नॉन कॉमन आर्म और ये नॉन कॉमन आर्म, ये दोनों मिलके एक स्ट्रेट लाइन बना लेगी। कब? जब इन दोनों का सम कितना हो जाएगा, 180 डिग्री हो जाएगा। अब बताओ क्या नहीं आया मेरे को समझ, एकदम फाड़ू तरीके समझा दिया मैंने आपको, एग्जैक्टली फॉर्म क्लियर है। आगे बढ़ू, चलो आगे सुनना कहानी। Theorem 6.1 तो प्रूफ है, चलो वो तो अगले मैं नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा, एक्सप्लेन करूंगा अच्छे से, प्रूफ कराना पड़ेगा। अभी आप केवल ये समझ लो, आप बताओ क्या समझ में नहीं आया। एग्जाम 6.1 हो गई क्लियर अच्छे से कि आपके पास स्ट्रेट लाइन होती है, दोनों एंगल का सम 180 डिग्री होता है, एडजेसेंट एंगल होते हैं, एडजेसेंट एंगल होते हैं, और अगर ये इनका सम 180 डिग्री होता है तो ये दोनों नॉन कॉमन आर्म क्या बनाती है, एक स्ट्रेट लाइन बता, बनाती है। बताओ क्या समझ में नहीं आया। ठीक है सर, वर्टिकली ऑपोजिट बता ही दिया मैंने आपको। हाँ सर, आपस में जो है ऑपोजिट एंगल क्या होंगे, इक्वल होंगे, ऑपोजिट Angles are equal. ठीक है सर, और क्या बता दिया मैंने आपको, ये डिस्कस कराई दिया। मेरे हिसाब से सारी चीजें क्लियर करा चुका हूं मैं आपको। फिर भी कोई दिक्कत लगे एक बार और वीडियो को देखना, ये पूरा बेसिक इंट्रो पार्ट है, इंट्रोडक्शन पार्ट है, ये अगर आपको क्लियर हो गया तो चैप्टर में आपको मतलब पूरे में से पूरे वाला में कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, क्लियर है, ओके। तो पूरा एनसीईआरटी बेस है, NEW NCERT 2023-24, उसके अकॉर्डिंग सारे लेक्चर प्रिपेयर किए हैं, कुछ भी ओल्ड नहीं है, बिल्कुल न्यू है, एकदम फ्रेश। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।